करो कुछ मद्द दियों थोड़े चार देने ठंदा पाने पी लिया है जी नदाय नहीं है आज सोशल मीडिया का जमाना है लोगों के हाथ में पावर है देखे सिंगल इंसान कुछ भी नहीं कर सकता है पर अगर सब लोग मिल जाएं तो बहुत कुछ कर सकते हैं हम इस परिवा नहीं परिए बीमारी भी कुछ ऐसी कि जो लाइलाज बीमारी है जिसके इलाज में काफी जादा खर्च होता है गराले कि नेजर मदद करनी है कि हम सब बाल बच चला ना गरीब तब का सारा को यह मीर दैर्ड नहीं के आंसूं को जो है वो कम कर सकते हैं इनके दर्द को जो ह ही अपील करूंगा कि इस वीडियो को जादा से जादा शेयर कीजिए अगर आप कुछ भी नहीं पे कर सकते हैं तो इस वीडियो को शेयर करके अपना फर्ज जो है वो जरूर निवाए नमस्कार मेरा नाम है आजे और आप इस समय देख रहे हो आपका अपना चैनल आज सब लोगों के समक्ष मैं आपसे एक मदद की अपील जो है वो करने आया हूँ आज मैं आया हूँ मगैनी गाउं में जी हाँ उधमपूर से कोई 5-6 किलो मीटर की दूरी पर ये गाउं है और आज मैं यहाँ पर आपको एक घर में लेके आया हूँ इस घर की सबसे पहले मैं का इलाज बीमारी है जिसके इलाज में काफी जादा खर्च होता है बाकी की कहानी हम इनसे ही जो है वो जानते हैं तो ये सबसे पहले मैं आपको दिखाना चाहूंगा ये महिला हैं ये बुजर्ग हैं और सबसे बड़ी इस परिवार में यही है इनका एक बेटा भी है दो जोनों का ये परिवार है माता जी के नहां थोड़ा काली देवी तुसे के प्राब्लम है तो अब से बुमारी यह का दूदे तुस बुमारी यह का दूदे तुस बुमारी के रहिया कि अगर आप इनके आंसों को समझ सको अगर आप इनके दर्द को समझ सको तो आप इसी से अंदाजा जो है वो लगा सकते हो कि ये लोग जो है वो कितने दर्द में है और आज सब लोगों से आप सब देखने वालों लोगों से ये मदद की अपील जो है वो कर रहे हैं हमारे साथ यहां पर इस गाउं के जो पंच हैं वो भी प्राब्लम यह कोई काफी देर हो यह साल अगलों पर यह पहले नारमल सही हुंदी के कोई पर यह पहले हैं नारमल यह दोई हंदे रहीं जिस विल्याष्पाल की जाजे तखले वह दास्ट लग धा उत्थे महले टेस्ट वश्च वह दा उत्फें यह देड़े आज ग्रीव आदम यह दूजी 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 हुड़ा दा हो दी तर नहीं हैं जगाज मेन दीदी नह परिवार निया तोड़ी परिवार नहीं तोड़ी कि नहीं तोड़ी कि लगदा है कि किन नहीं घर खर्च जेका इंदी बुमारी परिष्लाई नहीं शोड़ी किसा यह हुरी ठीटमेंट गालगी थी जाद यहां यहांव तोड़ी नहीं पना किसा थे बुक पारी नहीं संटाने bringsवारी कि आठीट्मेंट कि आप एकिसे वह कुछ नहीं इनार मोह नहीं होनों को बट ओन इन्नार मोली होनों को इपफी कुछ नहीं हो दिनकल्जेस के ब bowling जो चलो बढू उने कुछुछ नहीं हो थ guilty 20 जो चलो भा ये को चलो बहुए को मध्ड़ को डुख हो लो ही जार थे नrig कोई मद्द दो ही आए चलो बाई यह ने भी चार दिन तो टंडा बाणी पीज़ा को देना अपने चैनल के माध्यम से आप सब लोगों से यह अपील करूंगा कि आप सब लोग भी इंसानियत का फर्ज है वो जरूर निभाएं और इस परिवार की मदद जरूर करें क्योंकि देखिए मुसीबत जो है वो किसी पर भी आन पड़ सकती है आज इस परिवार पर यह कितनी गुर्बत में यह लोग थे और आप सोच सकते हों कि इन्हों के पास कितना ही सेविंग मनी होगी कितना ही पैसा होगा जो कुछ भी था वो आज तक यह एक साल से बिमार है और पूरा का पूरा पैसा फिलहाल यह अपना खर्च कर चुके है और एक हिसाब से देखा जा एक हिसाब से उनके हाथ ही खड़े हो चुके हैं और अब यह पूरी जनता से अपील कर रहे हैं कि इस परिवार की मदद की जाए इनके आंसों को कम किया जाए और इनके दर्द को कम करने की कोशिश जो है वो की जाए और इसके साथ ही मैं आपको बताऊंगा कि हमारे साथ य जो है वो सामने आते हैं यह मैं आपको बता दू कि परियास NGO से जुड़े हैं उसके चेर्मैन है तो यह भी इस परिवार इस घर में जो है इस समय आए हैं पबन जी आप क्या कहना चाहोगे इस मौके पर पहले तो आप मीडिया बंदुओं को शुक्रिया क्योंकि इस थोड़ी मदद एक जिन्दी की बचाने में काफी हथ तक काम्याब हो सकती है तो मेरी आपके चैनल के मादियम से आम जनता से यही अपील है कि इस परिवार की मदद के लिए आगे आएं और उनसे जितनी मदद हो सकती है वो इस परिवार की मदद करें ताकि इनका जो जलत है और बेबस हैं इस समय और आप सब लोगों से ये उमीद लगा रही है कि आप इनकी हेल्प करोगे इसलिए ये आज मीडिया के समख्ष यहां पर आई हैं आप इनके आसों से अंदाजा लगा सकते हो कि ये कितने डर्द में हैं मादा जी आखरवेच किश आखना चांद जीना दाएनी है जला थोड़ी सेर भजी आटी थोड़ी मददद कर देख आज अश्पिताल भी जांग लाई करांग यह को ने करनी है और नी कोई पासपर लेके सिए मुड़ा प्यार थैडिया लांदा थैडी पूरी करनी कि लाई करना थैं और जो जा रही हैं यह जी दर्शको देखो यही कह रहे हैं कि इनकी मदद जो है वो की जाए मैं यही कहूंगा कि आज सोशल मीडिया का जमाना है लोगों के हाथ में पावर है देखे सिंगल इंसान कुछ भी नहीं कर सकता है पर अगर सब लोग मिल जाएं तो बहुत कुछ कर सकते हैं हम इस लिदा शकती है चाहिए 10-20 रुपए ही है पर पे ज़रूर कीजिये बहुत सारे अगर पापूलेशन की बात की जाए तो जम्हू कश्मीर की पापूलेशन भी कम नहीं है अगर 10-10 रुपए भी अगर पे करते हैं तब भी हम इनके आंसों को जो है वो कम कर सकते हैं इनके द अपना फर्ज जो है वो जरूर निवाएं और जितने भी लोग मेरे मेरे भाई बहन जितने भी इसको देख रहे हैं बाद में देखेंगे जरूर शेयर कीजिए ताकि हर इंसान तक ये वीडियो पहुंचे और जितनी जथा शक्ती है इस परिवार की वो मदद कर चाहे सो पच चाहस रुपे ही कर सकें पर मदद इस परिवार की जरूर करें इसके साथ ही अब मुझे दीजिए अजाज़त जै फिन